कहां पर है मनी नाग पहाड, क्या ये वही पहाड है, जो की नर्बली के लिए चर्चे में था, जहां पर श्री चैतन्य भी आये थे, जिस मिट्टी में बैठ कर संत अच्यूत्यान अंधरि बंच पुरान को लीख रहे थे. तो दोस्तों आज हम एक ऐसी जगह के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसको ओरिसा का द्वितिय श्री खेत्र भी कहा जाता है, क्यूंकि श्री जगन्नात के 16 कला से एक कला इधर अबस्तित है. तो आज हम जाने वाले हैं समुद्र स्थल से 2000 फुट उंचा मनिनाग बहार में, जो कि कभी नर्बली के कारण चर्चा में था. देवी मा मनिनाग मंदिर रनपुर शहर में और उपर मनिनाग बहारी की चोटी पर भी स्थित है. रनपुर गर नयागर टाउन से 28 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है. मनिनाग पहारीों में देवी मनिनागेश्वरी की पूजा की जाती है. इस पहारी पर निचले स्थल में तल मनिनाग और उपर मनिनाग पीठ है. दोनु स्थानों पर ब्राहमनों और टीर थ्यात्रियों द्वारा देवी की पूजा की जाती है. मंदिर का निर्मान भगवान उधव सिंग ने 1328 से 1364 ही में किया था. रंपुर हेलोरिसा की पहारीों के बीच बहुत लोग प्रिया है. महाशिवरात्री, नवरात्री, श्री राम नवमी और स्यामा काली पूजा इस मंदिर के प्रमुक्त योहार हैं. उप्री मनीनाग मंदिर ओडिसा का सबसे खूबसूरत हिल स्टेशन या पहारी मंदिर है. सूर्यास्त के समय हिल व्यू बहुत अच्छा होता है. कई परियटक यहां पहारी मंदिर को देखने आते हैं. सुन्दर प्राकृतिक वातावरन और अद्भुत पहारी द्रिश्य परियटकों को आकर्शित करते हैं. उस पहारी की चोटी तक पहुँचने के लिए सत्रा घाटों से होकर गुजरना पड़ता है. बरसात के मौसम में जब बादल घाटी के पहारों को छूते हैं तो परियटकों को मंत्रमुग्ध कर देते हैं. पहारी की प्राकृतिक सुन्दरता और घहने जंगल सर्दियों की शाम के दौरान कई परियटकों को आकर्शित करते हैं. मनी नाग मंदिर नयागड ओडिसा में प्रसित परियटन्स थल में से एक हैं. तो दोस्तों आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताए. वीडियो को लाइक करें और इस तरह के एंट्रेस्टिंग फैक्ट्स जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके पास में दिये गए बेल आइकॉन को क्लिक करें. ताकि आपको हमारे नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे. मिलते हैं और एक नए वीडियो में धन्यवाद.